हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Gunda Pickle। Gunda जिसे कि हम लसोड़ा, लेसवा आदि नामों से जानते हैं। अगर अचार बनाने में कुछ सावधानियाँ रखी जाएँ तो अचार साल भर तक ख़राब नहीं होता है और उसका टेस्ट वैसा का वैसा ही बना रहता है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में पानी डालकर उबलने के लिए रख देंगे और दूसरी ओर लसोड़े एक बर्तन में निकाल लेंगे और देख लेंगे उनमें कोई ख़राब तो नहीं है। अगर ख़राब लसोड़ा है तो उसे हमें निकाल कर अलग कर देना है, क्योंकि एक ख़राब लसोड़े की वजह से हमारा अचार ख़राब हो जाएगा। अब हम इसे अच्छे से साफ़ पानी में धो लेंगे। धोना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसके अंदर जो भी मिट्टी और गंदगी लगी होगी वो उससे साफ़ हो जाएगी। हमने लसोड़े धोकर अच्छे से साफ़ कर लिए हैं और दूसरी ओर पानी बॉईल हो गया होगा। देख लेते हैं। पानी में अच्छा सा उबाल आ गया है। अब उबलते हुए पानी में हम लसोड़े को डाल देंगे और ढककर इनको पकने के लिए छोड़ देंगे। ये ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार मिनट में ये लसोड़े पककर तैयार हो जाते हैं। अगर लसोड़े ज़्यादा पक जाते हैं तो वो चिपचिपे हो जाते हैं, इसलिए समय का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। एक मिनट बाद मैं एक बार चेक कर लेती हूँ। अभी लसोड़े पककर तैयार नहीं हुए हैं, इसलिए मैंने इनको दोबारा ढक दिया है। लगभग तीन मिनट हो चुके हैं। अब मैं इनको एक बार चेक कर लेती हूँ। हाथ से दबाकर इनको हम देख सकते हैं या चाकू की नोक से भी आप इनको चेक कर सकते हैं। दबाकर देखने पर ये आसानी से दब रहे हैं, इसका मतलब लसोड़े पककर तैयार हैं। अब हमें इन्हें तुरंत गर्म पानी में से निकाल लेना है, वरना ये ज़्यादा पक जाएंगे। सारे लसोड़े पानी में से निकाल लेने के तुरंत बाद हमें इन्हें सूती कपड़े पर फैला देना है। एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल निकाल देना है और सूती कपड़ा बिछाकर उस पर इनको हमें फैला के रख देना है। कम से भी कम एक से दो घंटे तक हमें इनको पंखे की हवा में सूखा करना है, ताकि इनका जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो सब पंखे की हवा से सूख जाए और हमारा अचार बिल्कुल ख़राब ना हो। 1 cup सरसों का तेल लेकर उसे गर्म करने के लिए रख देना है और तेज़ धुआं आने तक उसे गर्म करना है। आप गैस बंद कर दें और तेल को ठंडा होने के लिए रख दें। लसोड़े सूख कर तैयार हैं। सूख जाने के बाद ही हमें इनके ऊपर जो टोपियां लगी होती है वो हमें हटानी है। गीले में बिल्कुल नहीं हटानी है, सूखने के बाद ही हटानी है। देखिए कितने ड्राई हो गए हैं एकदम।
और अब हम इसके लिए मसाला लेकर रख लेंगे। उसके लिए मैंने डेढ़ चम्मच नमक लिया है, एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्ची, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हमने हल्दी ली है और Saunf को मैंने दरदरा पीस लिया है और तीन चम्मच मैंने इसमें Saunf ली है और एक चम्मच और आधी चम्मच, डेढ़ चम्मच Rai daal और डेढ़ चम्मच ही सरसों की दाल ली है और एक छोटी सी पिंच Hing की। ये Hing बहुत स्ट्रॉन्ग है, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा ही लिया है। तेल देखिए छू कर देखने पर बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब इस ठंडे तेल में हम एक एक करके सभी मसालों को ऐड कर देंगे। Saunf को मैंने दरदरा पीस लिया था। Saunf, Rai daal जो भी आप अचार के मसालों में यूज़ करें उन्हें पहले थोड़ी धूप लगा लें। धूप लगाने से उनका जो मॉइस्चर होगा वो निकल जाएगा और हमारा अचार ख़राब नहीं होगा। सारे मसाले मैंने तेल में मिला दिए, इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद जो Lasode हमने सुखा कर रखे थे उनको इसमें डाल देना है। Lasode डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये 500 ग्राम Lasode हैं, उसी के हिसाब से मैंने इसमें मसाला लिया है। Lasode और मसाले को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इन्हें एक घंटे के लिए छोड़ देना है। एक घंटे बाद हम इस अचार को कांच के बर्तन में भर देंगे। अचार भरने के लिए हमेशा हमें कांच का बर्तन ही यूज़ करना है, प्लास्टिक और स्टील का बिल्कुल नहीं। और कांच के बर्तन को भी अचार भरने से पहले मैंने स्टेरिलाइज़ कर लिया था, मतलब इसको गर्म पानी से धोकर अच्छे से धूप में सुखा लिया था। उसके बाद इसमें अचार भरेंगे तो अचार साल भर तक ख़राब नहीं होगा। यही कुछ छोटी-छोटी बातें हैं जिनका ध्यान हमें रखना होता है साल भर के लिए अचार बनाते वक्त। सारा अचार कांच के बर्तन में भर देंगे और अगर ज़रूरत लगे तो हमें तेल और डालना है तो वापस से तेल को गर्म करेंगे, ठंडा करेंगे, उसके बाद ही इसमें तेल डालेंगे। साल भर के लिए अचार रखते समय अचार पूरा तेल से डूबा हुआ होना चाहिए। अभी हमें कांच की शीशी का ढक्कन बंद नहीं करना है, बल्कि हमें कपड़ा लगा देना है उसके ऊपर एक या दो दिन के लिए। उसके बाद ही हम शीशे का ढक्कन बंद करेंगे। जो हमने मसाले में नमक ऐड किया था उसकी वजह से जो भी मॉइस्चर बनेगा वो कपड़े की सहायता से सूख जाएगा। दो दिन बाद ही हमें अचार का ढक्कन लगा कर रखना है। दो दिन बाद अचार खाने के लिए तैयार हो जाएगा। देखिए हमारे Lasode का achar बिल्कुल बनकर तैयार है। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ कि रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए be safe and healthy. Thank you.